हेलो, गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है हमारे नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में BHDC 101 Hindi honours के Pervious Year Question Paper को देखेंगे। इस वीडियो में आपको 4 से 5 साल के क्वेश्चन पेपर को दिखाने वाला हूं, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो भी हिंदी ऑनर्स के स्टूडेंट हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप सभी के लिए क्वेश्चन पेपर और आने वाले समय में आपको क्लास भी यहाँ से जरूर मिलने वाली है। तो मैं आपको इसमें सारे क्वेश्चन पेपर दिखाने वाला हूं जो प्रीवियस ईयर में आए हैं। अगर आप इन्हीं क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लेते हैं और प्रिपरेशन कर लेते हैं तो शायद आप एग्जाम में बहुत अच्छा नंबर गेन जरूर कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा BHDC 101 दिसंबर 2022 का क्वेश्चन पेपर है। देखिएगा आपकी जो बुक का नाम है हिंदी साहित्य का इतिहास रीति काल तक, ठीक है। आपका जो एग्जाम होगा इस पेपर का BHDC 101 का, ये 100 नंबर का पेपर होता है और 3 घंटे का क्या होगा आपका सभी का एग्जाम होता है। नोट्स में क्या दिया गया है कि इन्हीं 5 प्रश्नों के उत्तर दीजिए, सभी प्रश्नों के अंक समान हैं। कहने का मतलब ये होता है कि आपका ये जो पेपर होता है 100 नंबर का है और जित आपको 5 क्वेश्चन करने हैं। कितने क्वेश्चन करने हैं? 5 क्वेश्चन करने हैं। सभी के सभी क्वेश्चन 20-20 नंबर के। तो टोटल एग्जाम में नौ नाइन क्वेश्चन आते हैं, यानी 9 क्वेश्चन आता है। 9 में से 5 आपको जो भी आते हैं आप वो कर सकते हैं। अब एक काम कीजिए, जो जो क्वेश्चन मैं बता रहा हूं इन सभी क्वेश्चनों को आप नोट डाउन कर लीजिए या इनको लिख लीजिए। पहला क्वेश्चन देखिएगा, आदिकाल के नामकरण की समस्या पर विचार कीजिए। वैसे मैं बताऊं पहले चैप्टर में है और पहले चैप्टर से एक ना एक क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आता है, ठीक है। दूसरा देखिएगा, आदिकालीन अपभ्रंश साहित्य का परिचय दीजिए। 20 नंबर का क्वेश्चन, वैसे 20 नंबर के सभी आते हैं, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा हमारा, रासो काव्य की प्रमुख विशेषताएं बताइए। 20 नंबर का क्वेश्चन है, नोट डाउन कर लीजिएगा। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, भक्ति काव्य की सामान्य विशेषताओं की का विवेचना कीजिए, यानी भक्ति जो काव्य है उसकी क्या-क्या विशेषताएं होती बताना, 20 नंबर। और 20 नंबर के लिए आपको कितने, 4 से 5 पेज लिखना पड़ेगा, आगे पीछे मैं बोल रहा हूं, इतना तो लिखना ही पड़ेगा, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन देखिएगा, निर्गुण काव्य धारा के अभिव्यंजना पक्ष का उदाहरण सहित विवेचना कीजिए। यानी जो निर्गुण काव्य धारा होती है उसमें जो अभिव्यंजना पक्ष है, क्या बताना आपको, अभिव्यंजना पक्ष बताना है उसका 20 नंबर में, ठीक है। छठा क्वेश्चन देखिएगा हमारा क्वेश्चन नंबर 6 है, ठीक है। देखिएगा, प्रेम काव्य परंपरा का परिचय दीजिए, 20 नंबर का, सभी वही लगभग रहते 20 नंबर के। सातवां क्वेश्चन देखिएगा, राम भक्ति साहित्य के विकास पर प्रकाश डालिए, यानी राम भक्ति जो साहित्य वो कैसे विकसित हुआ उसके बारे में बताना है, 20 नंबर का क्वेश्चन है। आठवां क्वेश्चन देखिएगा, रीतिबद्ध कवियों के वर्ण विषय का उदाहरण सहित विवेचना कीजिए, 20 नंबर का क्वेश्चन रहेगा। और क्वेश्चन नंबर जो हमारा नाइन आता, टोटल नाइन क्वेश्चन आते हैं, इसमें आपको टिप्पणी लिखनी है। चार रहेंगे, जैसे का, खा, गा, घा, इन चारों में से आपको कोई दो लिखना। जैसे मान लीजिए कि मुझे का आता बिहारी के काव्य, दूसरा मुझे रसखान पता है, तो मैं का और खा लिख दूंगा। यानी दस दस नंबर, दस नंबर का का है, दस नंबर का खा है और दस नंबर का गा है, ठीक है, और दस नंबर का घा है। तो इसमें आपको दो जरूर लिखना पड़ेगा। इस नौवां क्वेश्चन आप तभी लिखे जब इसमें से आपको दो पता हो, और दस दस नंबर का रहेगा। तो मान लो जैसे मैंने बिहारी के काव्य लिखे दस नंबर और रसखान लिख दिया तो टोटल बीस हो जाता। इस प्रकार से दो लिखना पड़ेगा, ठीक है। ये नहीं कि आपको एक आता नहीं, तो आपको दोनों ही करना पड़ेगा, इसमें से दो करने पड़ेंगे, चारों में से आप कोई भी दो कर सकते हैं। और दस नंबर के लिए दो पेज लिखो, जैसे मैंने बिहारी के काव्य दो पेज लिखा, आगे पीछे पन्ना दो पेज हो गया, और फिर मैंने रसखान के बारे में लिख दिया और दो पेज इसका हो गया। तो ओवरऑल चार, वही चार, साढ़े चार, पांच पेज मिला करके भी जाना चाहिए। आप इस प्रकार से क्या कर सकते हैं, क्वेश्चन को लिख सकते हैं। चलिए मैं आपको एक और Question Paper दिखा देता हूं। अब देखिए क्या हमारा दूसरा Question Paper आ गया है, BHDC 101, ठीक है, हिंदी ऑनर्स के स्टूडेंट फर्स्ट ईयर के लिए है। ये जून 2022 का Question Paper, कब का है? जून 22 का। हिंदी साहित्य का इतिहास रीति काल तक। एग्जाम 100 नंबर का होता है, तीन घंटे का पेपर होता है, आप सबको पता ही। आपको पांच क्वेश्चन करने हैं और 20-20 नंबर के क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन लिखो, देखिएगा। पहला क्वेश्चन, आधुनिक काल तथा उसके विभिन्न विविध उपखंडों का नामकरण संबंधी विवाद पर विचार कीजिए, 20 नंबर का क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन वही आ गया, देखो अपभ्रंश को लेकर के, अपभ्रंश साहित्य के उद्भव और विकास पर प्रकाश डालिए। देखो क्वेश्चन रिपीट हुआ ना। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, आदिकाल धर्म संबंधी साहित्य का परिचय दीजिए, यानी जो आदिकाल धर्म संबंधी साहित्य था वह कैसा था बताना, 20 नंबर का क्वेश्चन है। ये सारे क्वेश्चन लिख लो। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, सगुण भक्ति काव्य के दार्शनिक आधारों पर प्रकाश डालिए, 20 नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन देखिएगा हमारा क्या है, भक्ति काव्य की विशेषता बताओ, यानी जो भक्ति काव्य क्या होता है वो बताना पड़ेगा और पॉइंट वॉइंट हेडिंग वेडिंग बना करके लिखना पड़ेगा, ठीक है, 20 नंबर का क्वेश्चन है। छठा क्वेश्चन देखिएगा, निर्गुण संत काव्य के भाव पक्ष पर प्रकाश डालिए, यानी जो निर्गुण संत काव्य होते है उसका भाव पक्ष क्या होता है वो बताना है, 20 नंबर का क्वेश्चन है। सातवां क्वेश्चन देखिएगा, रीति का अर्थ स्पष्ट करते हुए रीतिकालीन परिस्थितियों पर प्रकाश डालिए, 20 नंबर का क्वेश्चन है। और आठवां क्वेश्चन देखिएगा, प्रमुख रीतिबद्ध कवियों तथा उनकी रचनाओं का परिचय दीजिए, यानी जो प्रमुख रीतिबद्ध कवि होते हैं उन्होंने कौन कौन सी रचनाएं की वो बताना है, 20 नंबर का क्वेश्चन ही रहेगा। और हमारा नाइन्थ जो क्वेश्चन रहेगा, क्वेश्चन नंबर नाइन आखिरी रहता है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर टिप्पणी करनी है, ठीक है। जैसे का है रामानंद, खा है शुद्ध शुद्धाद्वैतवाद, गा क्या है रीतिकालीन कवि ठाकुर, और घ का रहेगा सूरदास। यानी दस दस नंबर के हैं चारों और इसमें से आपको दो करना पड़ेगा। तो मैंने आपको दो Question Paper दिखा दिए। इसी टाइप से एग्जाम में क्वेश्चन आता है, नौ क्वेश्चन आते हैं, नौ में से आपको कोई भी पाँच करना रहता है, ठीक है। अब देखिएगा हमारा नेक्स्ट Question Paper आ गया, देखिएगा BHDC 101, ये आपका जो Question Paper है दिसंबर 2021 का, कब का है? दिसंबर 2021 का Question Paper हम देख रहे हैं। यहाँ पर देखिएगा BHDC 101 हिंदी साहित्य का इतिहास रीतिकाल तक, वही सेम चीज है, सौ नंबर का पेपर है, तीन घंटे का पेपर है, पाँच क्वेश्चन करना है और बीस बीस नंबर के हैं। पहला क्वेश्चन देखिएगा, साहित्य के इतिहास में काल विभाजन और नामकरण की आवश्यकता पर प्रकाश डालते हुए उसके विविध आधारों की चर्चा कीजिए। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इस प्रकार से क्वेश्चन बहुत आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दूसरा क्या है, आदिकाली आदिकालीन राजनीतिक एवं साहित्यिक परिस्थितियों का विवेचना कीजिए, ठीक है, बीस नंबर का क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, रासो काव्य की प्रमुख विशेषता बताओ, यानी जो रासो काव्य होता है वो बताना है, बीस नंबर का, ये सारे इंपॉर्टेंट है। चौथा क्वेश्चन देखिएगा, भक्ति काल के उदय के कारणों का विवेचना कीजिए। भक्ति काल के यानी जो भक्ति आंदोलन हुआ, भक्ति काल का उदय, उसका जैसे धार्मिक कारण है, राजनीतिक कारण है, आर्थिक कारण है, इस प्रकार के आपको कारण बताना पड़ेगा। पांचवा क्वेश्चन देखिएगा, कृष्ण भक्ति काव्य की प्रमुख प्रवृत्तियों पर प्रकाश डालिए, ठीक है, जो कृष्ण भक्ति काव्य उसकी क्या क्या प्रवृत्तियाँ वो आपको बताना है। छठा क्वेश्चन देखिएगा, नि, नि, निर, निर्गुण संत परंपरा का परिचय दिया, जो निर्गुण संत परंपरा थी वो आपको बताना है, ये भी बीस नंबर का क्वेश्चन है। सातवां क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन रिपीट हो रहा, रीतिबद्ध कवियों के काव्य क्या वर्ण विषय का विवेचना कीजिए। देखो क्वेश्चन रिपीट होता है, अगर आप जितना मैं बता रहा हूँ ना इतना ही पढ़ के भैया चले जाओगे तो आपका एग्जाम अच्छे से निकल जाएगा। आठवां क्वेश्चन देखिएगा, रीति मुक्त, यहाँ पर शब्द है रीति मुक्त, ठीक है, रीति मुक्त काव्य की प्रमुख विशेषता बताओ, यानी रीति मुक्त जो काव्य होता है उसमें क्या क्या विशेषताएँ होती है वो हमको बताना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा, आखिरी जो क्वेश्चन आता है, तीसरा जो Question Paper में दिखा रहा हूँ, निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर टिप्पणी करनी है। जैसे का क्या है, वल्लभाचार्य, खा है तुलसीदास, ग है घनानंद, घ है संदेश रम रसक, ठीक है। इन चारों में से आपको कोई दो करना रहता है और सभी के सभी दस दस नंबर के रहते हैं। तो मैंने आपको तीन Question Paper दिखा दिया। अगर आप चैनल पर वीडियो देख रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट रहेगी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी, इसी तरह की वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूं। तो सभी लोग, आप जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं, प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। देखिएगा तीन Question Paper मैंने तो आपको दिखा दिया, अब मैं आपको चौथा Question Paper दिखाता हूं। यहाँ पर देखिएगा BHDC 101, ये दिसंबर 2020 का Question Paper है।
मैं इतना जरूर कह सकता हूँ, ये चार Question Paper मैं दिखा रहा हूँ, इन चारों को अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया आपको आइडिया हो जाएगा कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं और आपको क्या प्रिपरेशन करके जाना है, क्या नहीं करके जाना है। इतना ही क्वेश्चन करके जाओगे तो आपको ना एग्जाम में जरूर अच्छा आप कर पाएंगे। समय मिलेगा तो इसकी क्लास भी हम लोग जरूर करवाएंगे। कमेंट करके जरूर बताना हिंदी ऑनर्स की क्लास को स्टार्ट करें या ना करें, ठीक है। देखिएगा हिंदी साहित्य का इतिहास रीतिकाल तक, सौ नंबर का पेपर, तीन घंटे का पेपर, पांच क्वेश्चन करने हैं, सभी क्वेश्चन ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के हैं, यही सेम रहता है, बट नोट्स को पढ़ना कंपलसरी है भाई, पढ़ लेना। पहला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नोट करो, देखो क्वेश्चन वही रिपीट हो रहा है, हिंदी साहित्य का काल विभाजन संबंधी विविध मतों का विश्लेषण कीजिए। तो ये इस टाइप का ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हुआ आ सकता है पहले चैप्टर में से। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, आदिकाल की धार्मिक एवं सांस्कृतिक परिस्थितियों पर प्रकाश डालिए, रिपीट हो रहा है या घुमा करके क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तीसरा देखिएगा, आदिकालीन वीर गाथा, वीर गाथात्मक रासो काव्य काव्य का परिचय दीजिए, बीस नंबर का क्वेश्चन, ठीक है। अगला देखिएगा, ज्ञानाश्रयी भक्ति काव्य के दार्शनिक आधारों पर, यानी जो भक्ति आंदोलन है, ठीक है, उसमें राम भक्ति है, कृष्ण भक्ति है, सगुण भक्ति है, निर्गुण भक्ति है, ज्ञानाश्रयी भक्ति है, इन सबको अच्छे से पढ़ करके जरूर जाना, क्योंकि इसमें से क्वेश्चन आपके लिए आ सकते हैं, ठीक है। चौथा क्वेश्चन हो गया हमारा। पांचवा क्वेश्चन देखिएगा, भक्तिकालीन काव्य की प्रमुख प्रवृत्तियों पर परिचय दीजिए। अभी आया था भक्ति काल की क्या प्रवृत्तियां क्या है, भक्ति आन, भक्ति काल या भक्ति आंदोलन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है इससे। जैसे क्वेश्चन आ गया ना, कृष्ण भक्ति काव्य की शिल्पगत विशेषता बताइए, तो इस टाइप से कृष्ण भक्ति काव्य हो, राम भक्ति काव्य हो, भक्ति कालीन काव्य की प्रमुख विशेषता बताइए, शिल्पगत विशेषता बताइए, इस टाइप से क्वेश्चन आते ही आते हैं, इनको जरूर करके जाइएगा। सातवां क्वेश्चन देखिएगा, हिंदी सगुण राम काव्य परंपरा का परिचय दीजिए। देखो सातवां क्वेश्चन, तो इस टाइप से क्वेश्चन बहुत आते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन करोगे तो मैं जरूर कह सकता हूं आपके एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। आठवां क्वेश्चन देखिएगा, रीति मुग्ध, रीति मुक्त काव्य धारा की प्रमुख विशेषताओं को रेखांकित कीजिए, बीस नंबर का क्वेश्चन रहने वाला है। और क्वेश्चन नंबर हमारा जो नाइन रहेगा, देखिए निम्नलिखित में से किन्हीं दो विषय पर आपको टिप्पणी करनी है, चार हैं, का अवतारवाद, खा हमारा रहेगा अष्टाछाप, ग हमारा है वेदांत और घ हमारा है भविष्यत्वत कहा। यानी इन चारों में से आपको कोई दो करना रहेगा, यानी टोटल नाइन क्वेश्चन आते हैं और नौ में से कोई पांच करना है। अगर आप इतना पढ़ के चले जाओगे जितना मैं Question Paper दिखाया हूं ना, इसमें से तो पांच तो आराम से ही मैच कर जाएगा आपको, ठीक है। और अच्छे से पढ़ के जाइए। अगर आपको क्लास चाहिए तो मुझे जरूर बताइएगा।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे दूंगा, वहां से अभी आपको कुछ भी पूछना, एग्जाम रिलेटेड पूछना, कुछ भी बात पूछनी है एग्जाम से या अदर्स IGNOU से रिलेटेड कुछ भी पूछना है तो ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लेना। और चैनल पर आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरह की हमारे चैनल पर वीडियो आती रहती हैं। और आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए, जो मैंने क्वेश्चन बताया उनको पढ़ करके जाइए और जितना मैंने पेज बताता हूँ उतना लिख करके जाइए, ठीक है। अगर आप ऐसे करके जाएंगे तो मैं जरूर कह सकता हूं कि आपके इस IGNOU यूनिवर्सिटी में काफी अच्छे मार्क्स जरूर आएंगे। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।